Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous American poet Maya Angelou की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Caged Bird, या अगर इसका पूरा नाम देखा जाए तो I know why the caged bird sings. ये पोएम 1983 में पब्लिश की गई थी उनकी collection Shaker why don't you sing में। ये पोएम फ्री राइम और फ्री वर्स में लिखी गई है, यानी इसकी कोई राइमिंग स्कीम नहीं है और कोई फिक्स स्टैंजा भी नहीं है इस पोएम में। सिक्स पार्ट्स में डिवाइड की गई है, छोटे छोटे सिक्स स्टैंजाज हैं लेकिन कोई फिक्स लाइन नहीं है हर स्टैंजा में। फ्रेंड्स, इस पोएम की थीम है फ्रीडम वर्सेस कैप्टिविटी। इस पोएम को समझने से पहले हमें कुछ चीज़ें जाननी पड़ेंगी। इस पोएम में दो तरह की बर्ड्स को डिस्क्राइब किया गया है। पहली बर्ड जो फ्री है, बिल्कुल आज़ाद होकर आसमान में उड़ती है, और दूसरी वो जो पिंजरे में बंद रहती है। पोएट ने यहाँ फ्री बर्ड को जो वाइट पीपल हैं अमेरिका के, उनसे कंपेयर किया है, और जो Caged Bird हैं वो ब्लैक पीपल यानी जो अफ्रीकन पीपल होते हैं उनसे कंपेयर किया है। फ्रेंड्स, जैसा कि हम जानते ही हैं हमारी सोसाइटी में कलर को लेकर के बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन होता है, और अमेरिका में तो ये उस समय कुछ ज़्यादा ही था जब Maya Angelou जिंदा थी और लिखा करती थी। तो उन्होंने इस पोएम में उस सिचुएशन को ही एक्सप्रेस किया है, बहुत ही ब्यूटीफुली दिखाया है कि किस तरह जो Caged Bird होता है वो एक जगह बंद पड़े पड़े उसके अंदर एक तरह से एंगर यानी गुस्सा बढ़ने लगता है और इसलिए वो शोर मचाता है, ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता है। जबकि जो फ्री बर्ड है, जो आज़ाद है, आसमान में उड़ता है, वो शोर नहीं मचाता क्योंकि जो भी उसे चाहिए वो उसे मिल जाता है और इसलिए वो नए दिन का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार करता है। इस पोएम में केज को अफ्रीकन अमेरिकन पीपल पर जो ऑपरेशन होता था उसका एक सिंबल माना गया है। फ्रेंड्स, Maya Angelou एक अमेरिकन पोएट, मेमोरिस्ट और सिविल राइट्स एक्टिविस्ट थी। उनका जन्म हुआ था फोर्थ अप्रैल 1928 में और उनकी डेथ हुई थी 28 मई 2014 में। उन्हें तीन बार ग्रैमी अवार्ड मिला था उनकी स्पोकन वर्ड एल्बम्स के लिए और उनकी फेमस वर्क्स में I know why the caged bird sings, on the pulse of morning ये शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। A free bird leaps on the back of the wind, यानी एक आज़ाद पक्षी हवा में खुलकर उड़ता है। And floats down stream till the current ends, और नीचे की तरफ झुककर तब तक उड़ता है जब तक कि हवा का डायरेक्शन बदल नहीं जाता, यानी उसे उड़ने में जब तक परेशानी नहीं होती है तब तक वो यूं ही नीचे की तरफ मुड़कर उड़ता रहता है।
And dips his wing in the orange sun rays, और फिर अपनी पंखों को सूरज की जो ऑरेंज कलर की रोशनी है उसमें झुकाता है। And dares to claim the sky, और फिर ऊपर की ओर उड़कर पूरे आसमान पर क्लेम करता है, उस पर अपना हक जताता है। यानी जो फ्री बर्ड है वो बिल्कुल अपनी मर्ज़ी से उड़ता है, उसकी उड़ान पर किसी तरह का कोई रोक टोक नहीं है। अगर उसका मन करता है तो वो नीचे की तरफ झुक जाता है और अगर उसका मन करता है तो वो ऊपर आसमान में ऊंचा उड़ता है। But a bird that stalks down his narrow cage, मगर एक ऐसा पक्षी जो चुप होकर गुस्से से भरा हुआ अपने पिंजरे में घूमता रहता है। स्टॉक करना यानी गुस्से से भरा होना और बिल्कुल चुप रहना, शोर नहीं मचाना। Can seldom see through his bars of rage, तो ऐसा पक्षी जो है वो ना तो अपने पिंजरे के बाहर देख सकता है और ना ही अपने गुस्से के आगे देख सकता है। ये दोनों ही चीज़ें, उसका गुस्सा और वो पिंजरा, उसके विजन को छोटा कर देती हैं, उसे ज़्यादा दूर तक देखने नहीं देती। His wings are clipped and his feet are tied, यानी उसके पंखों को क्लिप्ड कर दिया गया है, काट दिया गया है और उसके पैरों को बांध दिया गया है। क्यों? ताकि वो उड़कर कहीं भाग ना जाए, उसे पिंजरे में बंद रखे रहना है, इसीलिए उसके साथ ऐसा किया गया है। So he opens his throat to sing, तो वो अपना गला खोलता है, या यूं कहें तो वो अपनी चोंच को खोलता है और गाना गाता है। यानी जो उसके साथ गलत हो रहा है वो उसके बारे में चिल्लाकर लोगों को बताता है कि किस तरह उसके पंख काट दिए गए हैं, उसके पैरों को बांध दिया गया है और पिंजरे में बंद कर दिया गया है। उसकी जो आज़ादी है वो उससे छीन ली गई है। The caged bird sings with a fearful trill of things unknown, यानी वो पिंजरे में जो बंद पक्षी है वो गाता है उन चीज़ों के बारे में जिन्हें वो नहीं जानता, जो थिंग्स अननोन हैं, मगर जिनसे उसे डर भी लगता है। यानी दोनों ही चीज़ें, वो उन चीज़ों को नहीं जानता है, उस, उसे उन सभी चीज़ों से डर लगता है। बट लॉन्ग फॉर स्टिल, मगर फिर भी वो उन्हें पाना चाहता है। भले ही उसे डर लगता है और वो उन चीज़ों के बारे में नहीं जानता, मगर फिर भी वो चाहता है कि वो चीज़ें उसे मिले। और यहाँ किस चीज़ के बारे में बात हो रही है तो फ्रीडम की, आज़ादी की बात हो रही है। And his tune is heard on the distant hill, और जो उसकी आवाज़ है वो उतनी ज़ोर से गाना गाता है कि उसकी आवाज़ दूर पहाड़ी पर भी सुनाई देती है। For the caged bird sings of freedom, क्योंकि वो पिंजरे का पक्षी जो कैद है पिंजरे में, वो आज़ादी के बारे में गाना गाता है, आज़ाद होना चाहता है, इसलिए वो ज़ोरों से चिल्लाता है और जो उसकी आवाज़ है वो बहुत दूर तक सुनाई देती है।
The free bird thinks of another breeze. मगर जो आज़ाद पक्षी है वो एक दूसरी हवा के बारे में सोचता है कि अब दूसरी हवा चलेगी और वो उसे भी इंजॉय करेगा। And the trade winds soft through the sighing trees. Friends, trade winds जो होती हैं वो एक तरह की ग्लोबल एयर होती हैं, ग्लोबल विंड्स होती हैं जो ईस्ट डायरेक्शन से वेस्ट डायरेक्शन में जाती हैं। तो पोइट यहाँ पर कह रहा है कि जो फ्री बर्ड है वो उन ट्रेड विंड्स के बारे में सोच रहा है कि किस तरह उनके बहने से पेड़ जो है वो यूँ हिलते हैं, उनसे ऐसी आवाज़ आती है, लगता है मानो वो पेड़ साई कर रहे हैं, यानी आहें भर रहे हैं। And the fat worms waiting on a dawn bright lawn. और वो मोटे कीड़े जो घास के मैदानों में बैठे होंगे सुबह के इंतज़ार में, और जिन्हें वो बाद में खाएगा, यानी जो उसका भोजन बन जाएंगे। बहुत ही इजी लाइफ लग रही है यहाँ पर जो फ्री बर्ड है उसकी, आराम से उसे यहाँ पर खाना भी मिल जाएगा उन घास के मैदानों में। And he names the sky his own. और फिर वो आसमान में ऊंचा उड़ेगा और पूरे आसमान पर उसका ही नाम होगा, यानी वो पूरे आसमान में अपनी मर्जी से जहाँ मन करेगा वहाँ उड़ेगा। But a caged bird stands on the grave of dreams. मगर जो पिंजरे का पक्षी है वो अपने सपनों की ग्रेव्स पर खड़ा है, अपनी सपनों की जो कब्र है उस पर खड़ा है। और ये सपने किसके हैं तो आज़ादी के, यानी जो सपने उसने देखे थे कि वो आज़ाद हो जाएगा और आसमान में उड़ेगा, वो सपने तो अब मर चुके हैं क्योंकि वो आज़ाद तो नहीं हो पाएगा। His shadow shouts on a nightmare scream. और जो डरावने सपने उसे आते हैं वो खुद उसके अपने सपनों की चीखें हैं, वो सपने जो अब मर गए हैं, जो अब कभी पूरे नहीं होंगे। His wings are clipped and his feet are tied. यानी जो उसके पंख हैं उन्हें काट दिया गया है और उसके पैरों को बांध दिया गया है। So he opens his throat to sing. और इसलिए उसके गले से आवाज़ आती है, वो गाना गाता है अपनी चोंच को खोलकर। The caged bird sings with a fearful trill of things unknown. यानी पिंजरे में बंद वो पक्षी गाना गाता है उन चीज़ों के बारे में जिन्हें वो नहीं जानता, जिनसे उसे डर लगता है। बट लॉन्ग्ड फॉर स्टिल, मगर फिर भी वो उन्हें पाना चाहता है। And his tune is heard on the distant hill. और इतनी ज़ोर से वो गाता है कि उसकी आवाज़, उसका ये जो गाना है वो दूर पहाड़ी पर भी सुनाई देता है। For the caged bird sings of freedom, क्योंकि वो पिंजरे का पक्षी आज़ादी के बारे में गाता है, आज़ाद होना चाहता है।
फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। इस पोएम की बैकग्राउंड को समझ चुके हैं हम, तो यहाँ पर जो पोएट है वो ये कह रही है कि जिस तरह Caged Bird आज़ाद होना चाहता है और आसमान में उड़ना चाहता है, ठीक उसी तरह जो अमेरिका में रहते हैं ब्लैक पीपल, वो भी आज़ाद होना चाहते हैं वाइट पीपल के रूल से, यानी वो इक्वालिटी चाहते हैं। वो चाहते हैं कि जैसा बिहेवियर उन वाइट पीपल्स के साथ होता है वैसा ही उनके साथ भी हो, कलर के आधार पर उनके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो। और अपनी पोयम में Maya Angelou यहाँ पर यही बताना चाहती हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी Maya Angelou की पोयम Caged Bird.